नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि un यानी यूनाइटेड नेशन जो उसकी एक peacekeeping जो फोर्स है ना, peacekeeping का मतलब क्या होता है? पीस, पीस यानी शांति, पीस यानी शांति, शांति स्थापित करने वाली जो फोर्स है उसमें महिलाओं की भूमिका के बारे में बात की जा रही है कि महिलाएं कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और साथ ही साथ un के द्वारा कहा गया है कि महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करना चाहिए peacekeeping Force के अंदर। उनको जो है आगे आकर जितने भी देश जहां पर युद्ध जैसे माहौल हैं या फिर युद्ध समाप्त हो चुका है वहां पर शांति स्थापित करनी है, तो महिलाएं बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं। तो जितने हो सके महिलाओं को जो है वो पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो आज की डेट में हम जानेंगे कि महिलाएं इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हैं, क्या ये शांति स्थापित करने में कोई अलग से भूमिका निभा रही हैं, इतनी इनकी ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि संख्या कितनी है peacekeeping Force के अंदर। तो ये सारे सवालों के जवाब जो है वो आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। साथ ही साथ भारत ने क्या कभी महिलाओं की कोई peacekeeping Force बनाई है या फिर कभी भेजा है भारत से बाहर महिलाओं की कोई फोर्स को, ताकि वो un की हेल्प कर सकें या ये कहें कि peacekeeping Force में वो जाकर शामिल होकर किसी देश में शांति स्थापित कर सकें, ऐसा कभी भारत ने किया है? तो इन तमाम सवालों के जवाब जो है आपको इस वीडियो में मिलेंगे। पीडीएफ जो है वो इस वीडियो की आपको डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आपको टेलीग्राम से वहां पर जाने में परेशानी हो रही है तो Self Study आप लिखिए, Self Study आप लिखिए टेलीग्राम पर, आपको इस तरीके का आइकन दिखेगा, तो जाकर आप उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि देखिए आज की डेट में क्या हो रहा है कि महिलाएं जो सैनिक हैं वो un के अंदर जो peacekeeping mission होता है ना उसमें हिस्सा बनने के लिए ऑलरेडी ट्रेनिंग ले रही हैं। और un को भी काफ़ी टाइम हो गया, एक दशक से भी ज़्यादा टाइम हो गया है जो संघर्ष को रोकने और संघर्ष के बाद जो यानी युद्ध के बाद जो समाप्ति होती है उस समाप्ति के बाद शांति स्थापित करने में महिलाओं की अधिक भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए वो आह्वान कर रहे हैं, यानी प्रमोट कर रहा है, बुला रहा है लोगों को, महिलाओं को बुला रहा है कि आप आइए पार्टिसिपेट करिए यहाँ पर आके। क्लियर। अब un जो है आप देखें तो एक तरीके से जैसे मुझे ये चीज़ देखकर बड़ी हंसी आ गई, संघर्ष, संघर्ष को रोकने, संघर्ष को रोकने के लिए और वहाँ पर शांति स्थापित करने के लिए। मुझे यहाँ पर हंसी इसलिए आ गई कि un जो है वो एक तरीके से बिना दांत वाला एक शेर है जिसको सिर्फ और सिर्फ हम किताबों में पढ़ सकते हैं नंबर लेने के लिए, होना जाना इसे कुछ है नहीं। क्लियर। तो एक बार जरा un की जो peacekeeping Force है पढ़ते वक्त ही हंसी आ रही है मुझे। तो un की जो peacekeeping Force है एक बार उसके ऊपर नजर मार लेते हैं। देखिए un की जो peacekeeping Force है इसकी स्थापना की गई थी 1948 में। किसके द्वारा की गई थी? UN Security Council के द्वारा। क्लियर। इसका काम होता है कि जितने भी संघर्ष यानी जहां पर युद्ध जैसे माहौल है उन देशों में शांति स्थापित करने में ये हेल्प कर सके। क्लियर हो गया।
अब दुनिया भर में जो ये ये जो un है, दुनिया भर में अपने सैनिकों या पुलिस को वो तैनात करती है और वहाँ पर जो भी इसके द्वारा जो मैंडेट तैयार गए हैं, मैंडेट तैयार किए गए हैं UN Security Council के द्वारा, वहाँ पर इन फोर्सेस के द्वारा उनको लागू किया जाता है, उनको बताया जाता है कि यहाँ पर शांति स्थापित ऐसे करनी है या फिर अधिकारों की रक्षा करवाई जाती है। तो ये काम होते हैं peacekeeping Force के। क्लियर। अब भारत के बारे में बात कर लेते हैं कि, कि भारत में भारतीय महिलाओं की क्या भूमिका रही है un की peacekeeping Force में। तो भारत ने पहली बार 2007 में, पहली बार 2007 में बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक अखिल महिला गठित पुलिस इकाई यानी जिसे एफपीयू, एफपीयू कहा जाता है, लाइबेरिया के अंदर भेजी थी। लाइबेरिया यानी एक अफ्रीकी कंट्री है जहां पर सिविल वॉर चल रहा था, तो भारत ने भेजा हुआ है ऑलरेडी। तो ध्यान रखना कब भेजा है, 2007 के अंदर महिलाओं की एक कह सकते हैं कि पुलिस इकाई को यहाँ पर भेजा था। अब इससे क्या मतलब बनता है, यानी आशय, यानी कहें कि इंटेंट क्या है। देखिए, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जो भारतीय अधिकारी हैं उन्होंने पूरे दुनिया के अंदर स्थायी शांति को बढ़ावा देते हुए कहा है कि सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की अधिक से अधिक भागीदारी होनी चाहिए और उनके खिलाफ हिंसा को समाप्त करने का उन्होंने कहा है कि इसको समाप्त किया जाना चाहिए और महिलाओं को भी आगे आना चाहिए अपने खिलाफ हो रही हिंसा को समाप्त करने के लिए। और इसका सिग्निफिकेंस क्या है, देखिए सिग्निफिकेंस ये है कि पुरुषों का जैसे वर्चस्व है इस पेशे के अंदर, तो एक लैंगिक असमानता, मतलब कि लैंगिक असमानता उसको ख़त्म करने के लिए, जैसे भारत में कहा जा रहा है कि अगर महिलाएं यहाँ से निकल कर आएंगी तो एक जो सोच बनी हुई है रूढ़ी रूढ़िवादी जो सोच है उसको वो तोड़ पाएंगी और भारत का भी वो प्रतिनिधित्व कर पाएंगी peacekeeping Force के अंदर। क्लियर हुआ? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात हो जाती है यहाँ पे। फिर संयुक्त राष्ट्र शांति सेना में महिलाओं की वर्तमान स्थिति के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए महिलाओं को कहाँ कहाँ तैनात किया जाता है, जैसे महिलाओं को पुलिस, सैन्य या फिर सिविल, इन सभी क्षेत्रों में उनको तैनात किया जाता है और ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले भी करती हैं और इनका एक पॉजिटिव इफेक्ट पड़ भी रहा है शांति स्थापित करने में, महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करने के लिए वो महिलाओं की भूमिका को समर्थन करती हैं, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं और उनका एक पॉजिटिव इफेक्ट भी पड़ रहा है। वर्तमान में क्या है कि इसमें क्या है कि 95,000 शांति सैनिक है, यानी peacekeeping Force है, यहाँ पर इतने सैनिक है और इसमें से लगभग जो महिलाएं हैं सैन्य दल के तौर पर 4.8% है। गठित पुलिस इकाइयां जो है वो 10.9% है और इसके अलावा शांति अभियानों में लगभग 34% महिला कर्मी होगी यहाँ पर। और विश्व प्रयास पहल यानी संयुक्त राष्ट्र के द्वारा एक एक एफर्ट चलाया जा रहा है, उसको कहेंगे हम the global effort. The global effort में कहा गया है कि ये जो 4.8% का जो आंकड़ा है इसको बढ़ाकर 2028 तक 15% कर दिया जाएगा और इसके अलावा प्रवेशकों एवं स्टाफ अधिकारियों के लिए 25% का यहाँ पर इसको बढ़ाया जाएगा। तो यानी एक तरीके से महिलाओं को यहाँ पर बुलाया जा रहा है कि आप आइए, पार्टिसिपेट करिए, जिससे क्या होगा कि बहुत बढ़िया तरीके से एक तरीके शांति स्थापित करने में un को हेल्प मिलेगी। अभी आपको बताएंगे कि महिलाएं कैसे हेल्प कर पाएंगी।
अच्छा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का प्रस्ताव, एक रिजोल्यूशन जो इसके द्वारा पास किया गया था 1325 करके, जिसमें कहा गया था कि वर्दीधारी महिला शांति सैनिकों सहित इसके संचालन में महिलाओं की भूमिका एवं योगदान का विस्तार का आह्वान यानी इसको प्रमोट किया जा रहा है। फिर यहाँ पर action for peace keeping force A four P पहल, जैसे कहा गया है कि क्या क्या है कि ए फोर पी पहल जो महिलाओं, शांति और सुरक्षा एजेंडे को शांति अभियानों के प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण मानती भी है। यह शांति प्रक्रिया में महिलाओं की पूर्ण भागीदारी का समर्थन कर शांति स्थापित करना और स्थापना को लैंगिक आधार पर अधिक उत्तरदायी बनाकर प्राप्त किया जा सकता है, जिसमें शांति स्थापित स्थापना में सभी स्तरों और प्रमुख पदों पर नागरिक एवं वर्दीधारी महिलाओं की संख्या में वृद्धि करना ही शामिल होता है। यहाँ पर क्लियर हुआ यहाँ पर। अब आगे चलते हैं। देखिए, महिला शांति सैनिकों का होना क्यों महत्वपूर्ण है। अब क्यों महत्वपूर्ण है कि देखिए, बेहतर संचालन और प्रदर्शन यानी इंप्रूव्ड ऑपरेशन और परफॉर्मेंस हो जाएगी। आप अलग डिफरेंशिएट करें या मतलब कि आप एक डाइवर्सिटी रखेंगे तो एक अलग अलग आइडियाज़ आपके सामने निकल के आएंगे, एक तरीके का टैलेंट आपके सामने निकल कर आएगा और उसका आप यूज़ कर सकते हैं बड़े ही प्रभावशाली तरीके से। बेहतर पहुंच हो सकती है। बेहतर पहुंच कैसे हो सकती है कि देखिए, महिला शांति रक्षक जो होते हैं महिलाओं और बच्चों सहित कई संवेदनशील आबादी वाले तक बहुत आसानी तक पहुंच पाती हैं। लिंग आधारित जहां पर हिंसा हो रही होती है, जैसे महिलाओं को दबाया जाता है, बच्चों को बच्चों को मारा जाता है, तो वहां पर जो महिला शांति रक्षक है उन तक आसानी से पहुंच सकती है, उनसे बात कर सकती है। क्लियर हो गया यहाँ पर। और उनको मतलब एक तरीके से एजुकेशन का वो महत्व समझा सकते हैं। विश्वास एवं आत्मविश्वास का निर्माण, देखिए महिला शांति रक्षक स्थानीय समुदायों के साथ विश्वास और आत्मविश्वास कायम करने में और स्थानीय महिलाओं की पहुंच एवं वह समर्थन में सुधार करने में मदद करने वाले महत्वपूर्ण समर्थक हैं। मतलब कि जैसे हमने माना है कि महिलाओं के ऊपर ज़्यादा विश्वास कर लिया जाता है, उनको आत्मविश्वास के तौर पर देखा जाता है, तो यहाँ पर जो है महिलाओं को एक तरीके से इसलिए आगे लेके जाया जा रहा है कि आपके ऊपर विश्वास कर सकते हैं, आप आसानी से लोगों तक पहुंच सकते हैं। या फिर फॉर एग्जांपल कि जहां पर महिलाओं को पुरुषों से बात करने की आज्ञा नहीं होती तो वहां पर, या इजाज़त नहीं होती, काफ़ी सारे ऐसे इलाके भी होते हैं पूरी दुनिया के अंदर, तो वहाँ पर ये जो आ, महिला एक peacekeeping Force है वो उनसे बात कर सकती हैं, उनके उत्थान के लिए वो बात कर सकती हैं, उनको आगे ले जा सकती हैं, उनके अधिकारों के लिए वो बात कर सकती हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही साथ वो प्रेरित करना या फिर रोल मॉडल के तौर में भी काम आ सकती हैं। जैसे कि क्या है कि वुमेन पीस कीपर फोर्स जो होती हैं वो एक पावरफुल मेंटर या एक रोल मॉडल के तौर पर उन लड़कियों या उन महिलाओं के सामने आ सकती हैं जहाँ पर युद्ध हो रहा या युद्ध होने के बाद वहाँ की स्थिति हो रही हो, तो वहाँ पर उनके लिए एक रोल मॉडल के तौर पर वो निकल के आ सकती हैं। इसलिए वहाँ की जो महिलाएँ हैं वो एक तरीके से अपने इसे करियर की इच्छा के रूप में भी मान सकती हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो सेशन है आप लोगों को peacekeeping Force से रिलेटेड आपको समझ में आ गया होगा। लाइक करिए अगर आपको समझ में आया है, सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, साथ ही साथ इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। अब पीडीएफ जो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि कहाँ से डाउनलोड करेंगे, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.